क्या आप जानते हैं कि आज से कुछ साल पहले उपियोग होने वाले टेप रिकोडर में या गाने सुनने में कैसे टेप के अविस्कारक कौन थे फ्लिप्स कंपनी के एक डच इंजिनियर और इन्वेंटर ब्लू ओटेंस ने सन 1962 इसपी में कैसे टेप बनाया था इसके बाद संगीत की दुनिया में मानोकरांती सी ही आ गई थी तथा लोगों को संगीत सुनने सुनाने का तरीका ही बदल गया था और उस समय एक कैसेट की कीमत पचास से सो रुप्य होती थी तथा एक अनुमान के मुताबिक सो अरब से भी अधिक कैसेट बेचे गए थे तो आप भी बताईए क्या आपने भी इस कैसेट से गाना सुना है वीडियो अच्छी लगी तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए तथा इस वीडियो को लाइक और सेर कीजिए